नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गगन और स्वागत है आज की इस वीडियो में। मेरे पास में टियागो ईवी है। इस वीडियो के साथ मकसद सिंपल है, इस गाड़ी को पूरा डिस्चार्ज करना है, देखना है कि 100% चार्ज में ये कितना चलती है, साथ ही में अच्छी बुरी बातें क्या है जो मुझे लगी, वो कंक्लूजन क्या है, यानी कि आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। और साथ ही में एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताने वाला हूँ, टाटा ने ट्रिक खेलने की कोशिश की, पपलू बनाने की कोशिश की, वो भी मैं आपको बताता हूँ क्या क्या चीज़ों के साथ बनाने की कोशिश की। चलिए सबसे पहले एक्सटीरियर, फिर इंटीरियर, फिर ड्राइव की बात करेंगे और फिर कंक्लूजन करेंगे। चलिए ओके, तो चाबी से शुरुआत करते हैं। क्या कुछ चीज़ें चाबी मिलती हैं यहाँ पे? सिंपल देखो, आप देख सकते हो ऐसी चाबी जो टाटा मोटर्स के बाकी गाड़ियों में आती है वैसे ही है। लॉक अनलॉक आपके पास में है, लाइट अगर आपको देखनी है जला के गाड़ी कहाँ पार्कड है वो देख सकते हो। ये आपका बूट जो है वो अनलॉक यहाँ पे जाएगा। अब ये टॉप एंड ट्रिम में ऐसी चाबी आती है, लोअर ट्रिम में ऐसी चाबी नहीं आती। इनफैक्ट लोअर ट्रिम में ये बूट जो है अनलॉक करने का ऑप्शन नहीं आता है आपके पास में, आ, आपको जो है अंदर से ही वो लेवर खींच के वैसे करना पड़ता है। इलेक्ट्रिक रिलीज जो है वो नहीं आता है। आगे से फ्रंट से गाड़ी कुछ ऐसी लग रही है। टियागो ईवी और टियागो रेगुलर में जो है डिफरेंसेस हैं, आप देखोगे तो धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएगा। जैसे ये स्टील रिम के ऊपर जो कैप लगा हुआ है ओवरऑल व्हील कैप वगैरह उसकी डिज़ाइन हुई, चाहे फ्रंट से डिज़ाइन हुई, क्या कुछ चीज़ें मिलती है। वेल ये पैनल कैप नहीं है पहली बात तो, ये हुड गुलाया अभी मैं खोल के दिखाता हूँ आपको। डॉट ई वी यहाँ पे लिखा आता है। यहाँ पे आपके पास डी आर एल आती है जो कि टॉप एंड सेकंड टॉप में भी आती है, बट uh, जो एक्स टी वगैरह उनमें यहाँ पे नहीं आती है। फॉगलैम्प भी जो है एक्स टी वगैरह में नहीं आते हैं। यहाँ पे आपके पास में ये देख पा रहे हो, यहाँ पे लाइट है छोटी सी, इधर इंडिकेटर है, यहाँ पे ये हाई बीम, यहाँ पे लो बीम प्रोजेक्टर में ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलती है। आगे टाटा का लोगो है, ग्रिल थोड़ी सी अलग है, यहाँ पे एसी चालू इसलिए थोड़ी सी आवाज़ आपको आ रही होगी। हाउएवर एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये अभी प्राइस चार्ट आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पूरा का पूरा। I think जो एक्स टी वेरियंट है, जो आ, मतलब हायर कैपेसिटी लॉन्ग रेंज वाला है, वो सबसे सेंसिबल स्टार्टिंग में है। मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा लो वेरिएंट के साथ में आप जाएं। हाँ ठीक है, उसमें भी डिसेंट ऑप्शंस हैं, बट आप मान लो कि ये गाड़ी एक बार की दस लाख से लेके शुरू होती है और eleven lakh twenty nine thousand तक जाती है। उसी के बीच में आप रहो, अपना लॉजिकल वेरिएंट आप उसके बीच में देखना चाहो तो मतलब देखो तो ज़्यादा बेटर है। उसे लोअर वाला भी I think अभी तो खरीद तो सकते हो आप, टाटा कह रहा है तो बेचेंगे तो सही, बट I think logical चीज़ जो है वो इसके आसपास ही घूमती है। अभी मैं आपको अंदर दिखाता हूँ कि क्या कुछ लगा हुआ है। लॉन्ग रेंज वर्जन ऑब्वियसली है, टॉप एंड वेरिएंट है तो टॉप एंड लॉन्ग रेंज साथ ही आता है। यहाँ पे आपके पास में मोटर्स वगैरह है, काफ़ी सारे पार्ट्स है, ब्रेक कंट्रोल एसी वेसी जो है यहाँ पे, रेडिएटर फ्लूइड जो है वो देख पा रहे हो आप, ऐसे उछलता हुआ दिख रहा है आपको यहाँ पे। यहाँ पे ऑक्सिलरी बैटरी जो है वो यहाँ दी गई है, इंसुलेशन वगैरह नहीं दिया गया जिसकी कोई खास ज़रूरत नहीं है। देखो ओवरऑल पार्ट बंद नहीं हुआ यार, ओके हाँ बंद हो गया। ओवरऑल ऐसा नहीं है कि पार्ट्स वगैरह में कोई ह्यूज इंप्रूवमेंट है टियागो से, बट फिर भी थोड़ा सा इंप्रूवमेंट तो है कुछ कुछ जगहों पे। दिखा दूंगा मैं आपको कहाँ क्या चीज़ें हैं। One seventy five sixty five R fourteen tyre लगे हुए हैं, अपोलो का एमजर एक्स पी लगा हुआ है। टायर्स एक्चुअली अच्छे नहीं हैं, इनफैक्ट ऐसे वाले सरफेस तो इतने जल्दी ट्रैक्शन छोड़ते हैं और ट्रैक्शन कंट्रोल भी नहीं है गाड़ी में, तो उस व्हील स्पिन वगैरह जो है वो यहाँ पे होती रहती है। तो टायर्स थोड़े से या तो वाइड होने चाहिए थे, जो कि ऑब्वियसली रेंज कम कर देते हैं, बट थोड़ी सी ग्रिप जो है टायर की बेटर हो सकती थी। बट ऑफ द रोड जब आप जाते हो जहाँ पे मतलब सड़क नहीं है, ऐसे सर्फेसेज है ग्रेवल्स वगैरह वाले, उन पर इसकी ग्रिप काफ़ी बेकार है, ऊपर चढ़ने में काफ़ी प्रॉब्लम जो है गाड़ी को होगी। चढ़ने की प्रॉब्लम एक और वजह से होती है, वो ये कि गाड़ी का ओवरऑल जो बैटरी पैक्स वगैरह है वो सब पीछे की तरफ यहाँ लगा हुआ है, इन दोनों वी मतलब ये जो दोनों व्हील्स है इनके बीच में लगा हुआ है, तो उस वजह से वेट जो है काफ़ी ज़्यादा पीछे भी रहता है गाड़ी के साथ में, वो भी एक प्रॉब्लम है। बट एनीवे क्या कुछ चीज़ें साइड में है, मुझे एक तो एक कलर बहुत अच्छा लगा, प्लस ये टच देखो आप यहाँ ब्लैक दिया गया, रिक्वेस्ट सेंसर भी आपको यहाँ मिलता है। ओवरऑल ये टच, ये कलर मुझे जो है <laughs> काफ़ी सुंदर लगा ऑनेस्टली। अगर आप लो तो इस कलर को ज़रूर देखना एक बार, एक्चुअली बहुत अच्छा लगता है। आ, मेरी रिकमेंडेशन है, मेरी रिकमेंडेशन ले लो। अगर आप मेरी रिकमेंडेशन लेते हो तो मेरे को इंस्टाग्राम वगैरह बताना कि मैंने लिया है। बाय द वे अब चली रही है तो बात ये भी बता दूँ, यूजुअली जब आप डीलरशिप जाते हो तो वहाँ पे एक फॉर्म होता है जिसमें लिखा होता है कि भैया आप किसकी वीडियो या कहाँ देख के आप जो आपने गाड़ी फाइनल की, आप प्लीज़ वहाँ पे उस बंदे का नाम ज़रूर लिखें जिससे देखिए मेरा किया है तो मेरा लिख दें, या कोई भी एक्स वाई जेड बंदा है, मैगजीन न्यूज़पेपर जहाँ पे भी आपने देखा और फाइनल किया हो कि मेरे को ये गाड़ी लेनी है, वो ज़रूर मेंशन किया करें। That helps a lot honestly. आपका कुछ नहीं जाएगा, आप ऑनेस्ट फीडबैक दे रहे हो ब्रांड को और हम लोगों के लिए जो है वो वरदान साबित हो जाता है कभी कभार। एनीवे यहाँ पे आपके पास में वाइपर रियर मिलता है आपको, वॉशर का मिलता है, वॉशर मिलता है फॉर श्योर। भाई कहाँ पे गया वॉशर, ढूंढ नहीं पा रहा हूँ, इतना बढ़िया से इंटीग्रेट हो गया है क्या, ये आता ही नहीं। ये रहा यहाँ पे वॉशर जो है इसका यहीं पे आता है, यहाँ से पिचकारी निकलती है। यहाँ पे डीफॉगर आप देख पा रहे हो, ये हाई माउंट स्टॉप लैंप है आपके पास में। उसके बाद में टियागो ईवी लिखा आता है। इंटरेस्टिंगली ये फॉन्ट अलग है जो आप रेगुलर टियागो ईवी के ऐड वगैरह में देखते हो। इनफैक्ट देखो ये यहाँ पे ये फॉन्ट जो लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है तेरह नंबर गाड़ी है मीडिया फ्लीट की, और ये जो टियागो ईवी लिखा हुआ है ये फॉन्ट से ये फॉन्ट थोड़े अलग है। यहाँ पे मतलब सेंसर है, रिक्वेस्ट सेंसर है, जिसको आप दबाओगे तो इलेक्ट्रिक रिलीज जो है वो यहाँ पे हो जाता है, वरना ये कैमरा जो है वो तो आप यहाँ देख ही पा रहे हैं। ये बूट है, बूट का यूजेबल स्पेस थोड़ा सा कम हो गया है। आ, मतलब रीज़न क्या है उसका मैं बताता हूँ। ये बैग में नीचे उतार देता हूँ, इसके अंदर तो खाली दो चार एप्पल वेप्पल पड़ी होगी तो ये तो बीच में नहीं आएगा, तो मैं ऐसे ही, अरे निकल ही नहीं रहा यार, हम्म, हम्म, फंस गया है। यूजेबल स्पेस थोड़ा कम है, आप यहाँ पे देख पा रहे हो, थोड़ा सा ये स्पेस इधर है और फॉर सम रीज़न ये अंदर नहीं जा पा रहा है। बैटरी जो है, बैटरी पैक यहाँ पे आ जाता है, उसकी वजह से इतना कुछ खास यूज़ में नहीं ले पाओगे आप काफ़ी ज़्यादा स्पेस को। टूल किट वगैरह आपकी यहाँ दी गई है, और अगर आप सोच रहे हो कि जो पंचर रिपेयर किट गाड़ी के साथ में आती है वो कहाँ रखी गई है, तो वो भी मैं अभी आपको दिखाता हूँ, आगे की तरफ रखी हुई है। बट यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आप देख सकते हो ये जो है पार्ट्स यहाँ निकलते हुए रहते हैं, तो उतना भी कोई टॉप नॉच जो है फिनिशिंग नहीं दी गई है। जैसे यार ये बंद नहीं होता, ये मैं कई बार देख चुका हूँ, मतलब ऐसा कुछ टच नहीं हो रहा है बीच में, बट ये एक बार में बंद नहीं होता, आपको बहुत ही ऐसे करके बंद करना पड़ता है। आई थिंक जो ओवरऑल प्रेशर रिलीज़ जो है वो उसका हो नहीं पाता है, मतलब जो कैबिन प्रेशर है वो। ऊपर की तरफ आपको एंटीना मिलता है, ये आप जो देख ही पा रहे हैं शार्क फिन टाइप नहीं है। ये जो आप ऊपर की तरफ शेड देख पा रहे हैं ये टॉप एंड में ही मिलेगा आपको। टॉप एंड ये है, इसमें लेदराइट सीट्स मिलती है आपको, इसमें आपको जो है वो ऊपर वाला शेड आप देख पा रहे हैं, लेदराइट स्टीयरिंग व्हील मिलता है आपको, और साथ ही में आपको जो है अंदर चल के बताता हूँ क्या सब चीज़ें और है। लक्स वेरिएंट जो है वो बेसिकली इसको कहा जाता है, और साथ ही में आपको मैंने बताया जैसे चाबी और जो इलेक्ट्रिक टेल गेट रिलीज़ है वो आपको यहाँ पे मिलते हैं। इलेक्ट्रिक टेल गेट रिलीज़ का एक बटन जो है वो यहाँ पे भी दिया जाता है अंदर से अगर आपको करना हो तो।
सब कुछ चीज़ें ओवरऑल मटेरियल जो है वो सिमिलर है टियागो का, जैसा हमने देखा है वैसा ही है। हाँ सीट्स वगैरह में चेंजेस है, लेदराइट सीट्स यहाँ पे टॉप एंड वेरिएंट में आप देख पा रहे हैं, वो जरूर यहाँ पे डिफरेंट है। अब यहाँ पे क्या कुछ चीज़ें कैसे मिलती हैं उनकी बात करते हैं। सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील से शुरुआत करते हैं। लेदराइट स्टीयरिंग व्हील है, थोड़ा पकड़ने वगैरह में फील, फील जो है ओवरऑल बेटर है। यहाँ पे क्रूज कंट्रोल आपको दिया जाता है। यहाँ पे आपके पास में वेरियस कंट्रोल है जो कि स्क्रीन से जुड़े हुए कंट्रोल है, कुछ भी आपको चीज़ें यहाँ चेंज करनी है। एमआईडी जो है उसका कोई भी कंट्रोल यहाँ पे नहीं है, उसका कंट्रोल सारे के सारे वहीं दिए गए हैं। यहाँ पे आपके पास में वाइपर है, वाइपर स्टॉक है और रेन सेंसिंग वाइपर आपको यहाँ पे दिया जाता है। और इस तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपके पास में ऑटोमेटिक हेडलैम्प लाइट जो है वो कंट्रोल जो है वो यहाँ दिए जाते हैं। Problem again remains the Tata, ये एर्गोनॉमिकली थोड़ा सा बेकार है, इसको काफ़ी ऊपर चलाता है। जैसे ये इंडिकेटर जब लगाओ तो ऑलमोस्ट कई जगह हाथ ही नहीं पहुंच पाता इस पर, तो वो थोड़ा सा एर्गोनॉमिकली सुधारना चाहिए इनको, बेसिकली थोड़ा नीचे करना चाहिए टाटा को। I don't know, ये शुरू मतलब ऑलमोस्ट सारी टाटाज में मैंने ये पॉइंट आउट किया है। यहाँ पे आपके पास में ओ आर वी एम कंट्रोल वगैरह जो है वो दिए गए हैं। O R V M electrically fold and fold होते हैं लॉक के साथ में, which is a nice thing. Power windows यहाँ पे दी गई है, हालांकि वन टच अप नहीं आता है किसी में भी, वन टच डाउन जो है वो ड्राइवर के लिए ज़रूर हो जाता है। थोड़ा स्पेस इधर है और थोड़ा सा स्पेस जो कि उतना ज़्यादा यूजेबल नहीं है ऑनेस्टली, कोई खास बड़ी बॉटल भी आप उसमें नहीं रख सकते हो, वो यहाँ पे आपको दिया गया है। लिखा हुआ भी यहाँ पे पॉइंट फाइव यानी कि आधा लीटर की बॉटल जो है आप यहाँ रख सकते हो। कुछ स्पेस आपको इधर भी मिलता है और ये आपका बोनट रिलीज़ करने का, ये भी कुछ खास क्वालिटी कवर नहीं लगता है। यहाँ पे चार्जिंग स्लॉट जो है वो अगर आपको देख पा रहे हो, चार्जिंग स्लॉट अगर आपको ओपन करना हो तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। बाय the way दिखाई देता हूँ मैं चार्जिंग स्लॉट भी आपको क्या कैसा दिखता है। इधर हम आए और खोल तो दिया था ना मैंने, हाँ चार्जिंग स्लॉट यहाँ ऐसा दिखता है। एक तो ये आवाज़ करती रहती है, ये टाटा का फीचर है, सेफ्टी फीचर, कि आप चाबी बाहर लेके जाओ, गाड़ी चालू छोड़ दो तो रिमाइंड करवाने का ये चीज़ है, बट बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है, एक दो बार कर दे काफ़ी है। यहाँ पे आपके पास में चार्जिंग गन जो है वो लगाने का सिस्टम यहाँ दिया गया है। एक प्रॉब्लम इसके साथ में, जब आप चार्जिंग गन लगाते हो तो कभी कभार ये जो है ये हाथ पे लगता है ऐसे, तो इससे थोड़ा सा अवेयर रहें या फिर कोशिश करें कि जैसे यहाँ आके यहाँ पे कुछ छोटा सा रबर का आप कुछ लगवा लें, टाटा जो है रबर का कुछ लगा के देने लग जाए तो वरना हाथ जो है उस पर एकदम ठक लग जाती है। बट एनीवे चार्जिंग ऑप्शन आपके पास में क्या क्या है वो इंटरेस्टिंग चीज़ है। तीन तरीके के चार्जिंग ऑप्शन है। एक फास्ट चार्ज जो कि आप घर में नहीं लगा सकते हो बट आपको बाहर काफ़ी जगह मिल जाता है, उससे गाड़ी जो है फटाफट चार्ज जाती है। टेन टू एटी जो है वो ऑलमोस्ट एक घंटे से कम टाइम में जो है यहाँ पे चार्ज हो जाती है। दोनों बैटरी ऑप्शन आपके पास में, जो नाइनटीन पॉइंट टू वाला भी और ये वाला भी जो बैटरी ऑप्शन है ये यहाँ पे चार्ज हो जाता है। उसके बाद में आपके पास में जो है seven point two kilo watt hour का जो चार्जर है जो आप खरीद सकते हो दो टॉप वेरिएंट के साथ में, मतलब लॉन्ग रेंज के साथ में खरीदोगे पचास हज़ार एक्स्ट्रा देने पर वो आ जाएगा आपका। वो जो है वो गाड़ी को चार्ज कर देगा। कितने टाइम में करेगा? लगभग थ्री पॉइंट सिक्स आवर्स में जो है वो टेन टू हंड्रेड जो है आपको कर देगा। उसके बाद में जो स्टैंडर्ड चार्जर है three point some kilo watt hour का, जो उसके साथ सप्लाई होगा, जिसको वॉल बॉक्स जो घर में लगाने का एक बॉक्स देते हैं उसके साथ सप्लाई हो जाता है, वो वाला चार्ज करेगा उसको ऑलमोस्ट एट पॉइंट सेवन आवर्स में जो है चार्ज करेगा। जो छोटी बैटरी कैपेसिटी है तो ट्वेंटी फोर किलो वाट आवर है, जो nineteen point two kilo watt hour है उसको वो ऑब्वियसली थोड़ा सा जल्दी कर देगा, सिक्स पॉइंट नाइन आवर समथिंग में कर देगा। बट हाँ ये ओवरऑल चार्जिंग टाइम्स जो है वो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस गाड़ी के साथ में। ज़्यादातर वैसे मोस्टली अभी तो आप आउटराइट टाटा ने अभी तो नहीं बोला है, बट काफ़ी ओनर्स ने कहा है कि टाटा रिकमेंड करता है कि आप फास्ट चार्ज बार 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 ना करें, गाड़ी को थोड़ा सा जो है स्लो चार्ज भी करने दें। तो आप बेटर होगा अगर आप रेगुलरली यूज़ करते हैं गाड़ी को तो आप वो सेवन पॉइंट टू वाला खरीद लें, अदरवाइज़ घर पे जो आपको दिया गया फिफ्टीन एम्प में लगने वाला वही आप यूज़ कर सकते हैं। एम I D पे वापस आते हैं, क्या कुछ चीज़ें जो है एम I D में है, क्या कुछ ऑप्शन है। वेल वह काफ़ी सिंपल सी एम I D है जो कि हमने अब टिगोर में भी देख ली है और ऐसी एम I D जो है वही एक्सपेक्टेड थी कि यही चीज़ आएगी। टिगोर में मतलब फेसलिफ्ट अपडेट जो है उसके साथ में आया है। और इस एम I D में क्या क्या चीज़ें हैं, वेल यहाँ पे आप जब दबाएंगे तो आपको कुछ चीज़ें दिखेगी, जैसे कि टेम्परेचर दिख रहा है आपको यहाँ पे, एवरेज फ्यूल इफिशियंसी जो है वो दिख रही है, यहाँ पे ट्रिप ए ट्रिप बी दोनों आपको दिख ही रहा है, ओडोमीटर जो है वो भी यहाँ पे दिख रहा है। अगर आपको सेट वगैरह करना हो कुछ वो आप यहाँ से कर सकते हो, टाइम वगैरह यहाँ पे न्यूट्रल गाड़ी किस मोड में है, ड्राइव मोड में या स्पोर्ट मोड में क्या है उसमें दिखेगी। यहाँ पे एवरेज जो है एस ओ सी क्या है, गाड़ी कितनी चार्ज है वो दिखेगा आपको, रेंज कितनी बची है, वो सब चीज़ें, किलोमीटर पर आवर स्पीड जो है डिजिटली आप यहाँ पे देख सकते हैं। और बहुत सारे वार्निंग लाइट्स वगैरह जो है वो मैं आपको ऐसे ये अभी जलाऊंगा ना तो आप देखिए, देखो वार्निंग लाइट्स वगैरह जो है वो यहाँ पे दिखती रहती है। इधर आपका रीजन और ड्राइव लेवल जो दिखता है। और इंटरेस्टिंग चीज़, अब आप देख रहे हो साइड में जो है रीजन लेवल्स बढ़ रहे हैं। ये रीजन लेवल्स जो है अब सेट करने के लिए आपके चार मोड्स है बेसिकली जीरो वन टू थ्री, वो चारों मोड जो है आप यहाँ से सेट कर सकते हो रीजन लेवल्स। अगर वैसे तो टियागो ईवी जो है अपडेट के बाद में आई है, जैसे टिगोर ईवी जो है उसमें भी रीजन लेवल का सॉफ्टवेयर अपडेट आ गया, मैंने आप लोगों को एक वीडियो के थ्रू बताया भी था, अगर आपने नहीं देखा है तो बाकी, लेकिन उसमें क्रूज कंट्रोल जो है वो सिर्फ नए वाले बंदों को मिलेगा। यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल जो है वो शुरुआत से मिल ही रहा है, which is a nice thing. अब जो है इधर आपके पास में है पुश स्टार्ट स्टॉप बटन, जिसमें कुछ बताने लायक चीज़ नहीं है। जो बताने लायक चीज़ है वो ये है कि ये स्टीयरिंग जो है वो आपका ऊपर नीचे टेलीस्कोपिकली ऐसे एडजस्टमेंट जो है यहाँ पे कर देता है, और टिल्ट वे मतलब जो टेलीस्कोपिकली नहीं होता, टिल्ट वे में जो है यहाँ पे हो जाता है। नीचे आप ये देख पा रहे हैं डेड पेडल जो है वो उतना काम का नहीं है ऑनेस्टली, थोड़ा सा मतलब ऐसे ऑलमोस्ट ना के बराबर ही है, इससे बढ़िया तो ना ही होता तो शायद ज़्यादा बेटर होता, और या फिर थोड़ा छोटा लेकिन चौड़ा कर दिया था तो ज़्यादा बेटर होता, बट ये तो अभी थोड़ा उतना कुछ खास काम का है नहीं। यहाँ पे आपके पास में स्क्रीन है। अच्छी बात यह है कि एक्सटी वेरिएंट से ये स्क्रीन मिलती है एंड्रॉइड और एप्पल कारप्ले सबके साथ में, इसलिए मैं बोल रहा था एक्सटी वेरिएंट में काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग फीचर्स आ जाते हैं, तो काफ़ी वर्थ इट वो लगता है। इंटरेस्टिंग में इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि एंड्रॉइड और एप्पल कारप्ले आपको यहाँ पे मिलता ही, हरमन कार्डन का स्पीकर सिस्टम जो है वो मिलता है, और आपके पास में एकदम सिंपल जो टाटा की हमने यू आईज देखी है वैसी ही है, कुछ भी अलग ऐसा नहीं है। हालांकि किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, समझने वमझने में कोई दिक्कत नहीं है, हैबिचुअल्स के हो रखे हैं। और ये डिसेंटली फास्ट अभी तो है, हालांकि हमने कई स्लो भी देख ली है नेक्सॉन वगैरह में उतनी जो है फास्ट हमें देखने को नहीं मिलती, but this is decently fast, कोई भी इशू ऐसा नहीं है। आपको ब्लूटूथ ऑडियो ये वगैरह मिलेगा, यहाँ पे पार्क असिस्ट वगैरह जो है वो आप देख सकते हैं, गाइडलाइंस वगैरह वो मिलती है। कैमरा कैसा है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, उतना अच्छा तो ऑनेस्टली नहीं है हर सिचुएशन में, बट हाँ अगर लाइटिंग कंडीशन ठीक हो और रात में देखोगे तो ठीक लगता है, but I think camera definitely better जो है वहाँ पे किया जा सकता था। अडेप्टिव गाइडलाइंस जो है वो भी आपको मिलती है, आप स्टीयरिंग के हिसाब से डायनामिक गाइडलाइंस जो है वो भी आपको यहाँ पे दी जाती है। कोई भी बटन नहीं आता है, वो थोड़ी सी एक कमी है यहाँ पे है, है ठीक है मतलब मॉडर्न लगता है बिना बटन के स्लीक व्लीक लगता है but I think physical button एक दो फीडबैक वाले होने चाहिए स्पेशली होम बटन पे जाने वाला है और ये सब बटन जो है डेफिनेटली दिए जाने चाहिए। साउंड क्वालिटी अच्छी है गाड़ी की जो कि एक अच्छी बात है। यहाँ पे जो बटन दिया जाता है रीजनरेशन के लिए ये फॉग लैम्प चलाने के लिए ये आपका चार्जिंग गन अगर फंस जाए तो उसको यूज़ करने के लिए। हालाँकि मैंने एक टिगोर ईवी ओनर्स की वीडियो देखी थी उसकी चार्जिंग गन इसके बावजूद नहीं यूज़ निकल रही थी। बट आप उसका हैबिचुअल हो जाए एक बार ये जरूर जान लें कि अगर चार्जिंग गन फंस जाए बटन से भी ना निकले तो कैसे निकालनी है व्हील आर्च में हाथ डाल के निकालने का सिस्टम दिया जाता है। यहाँ पे आपके पास में लॉक अनलॉक जो है वो करने के लिए, ये बूट रिलीज करने के लिए। नीचे की तरफ फुल्ली ऑटोमेटिक आपके पास में सिस्टम आता है एसी कंट्रोल। यहाँ पे बीच में कोई स्क्रीन नहीं आती, आपको लग रहा होगा मैं हर बार कंफ्यूज होता हूँ कि यहाँ पे कोई डिस्प्ले उस पर आएगा, कुछ नहीं आता है। आप सेट करते हो तो यहीं आपको दिखाता है यहाँ पे कि भैया क्या कुछ चीज़ें चल रही है, ऑटोमेटिक है या आप मैनुअल कर रखा है, ये मैंने ऑटोमेटिक यहाँ पे कर दिया था तो वो यहाँ आपको दिखाता रहता है। बट अरे हो जाती है भाई, हाँ, तो वो आपको यहाँ दिखाता है। यहाँ पे डीफॉगर भी है, यहाँ पे रियर डीफॉगर भी है, यहाँ पे रिसर्कुलेशन और मोड वगैरह भी इधर ही है। नीचे की तरफ एक यूएसबी है, ऑक्स नहीं है, एक 12 वोल्ट का सॉकेट इधर है आपका। इसी यूएसबी से एंड्रॉइड और एप्पल कारप्ले होता है कनेक्ट। यहाँ पे मोबाइल वोबाइल आप रख सकते हैं, थोड़ा सा बड़ा मोबाइल है तो भी आप रख सकते हैं, बट थोड़ा फिर और तरीके से वो रखा जाता है, उतना बेहतर मतलब तरीके से रखा नहीं जाता, बट ठीक है, मतलब आपका मोबाइल कहीं नहीं जाएगा, किसी भी सिचुएशन में गिरेगा नहीं इधर उधर। P R N D select करने वाला थोड़ा सा कभी कभार एन से डी में जाने में प्रॉब्लम होती है, आपको ब्रेक जो है बहुत ही टाइट दबा के रखना होता है, जो कि स्टार्टिंग में कई बार प्रॉब्लमेटिक हो जाती है, तो उसकी आदत आपको डालनी पड़ेगी। दो छोटे छोटे बॉल होल्डर यहाँ पे, एक छोटा सा कभी स्पेस यहाँ पे, एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे है, एक छोटा सा स्पेस यहाँ पे आपको दिया गया है, और ये हैंड ब्रेक यहाँ पे है। हैंड ब्रेक जो है वो उसके बाद में मैं आता हूँ, ये जो आप देख पा रहे हैं ऊपर ये स्पेस है एकदम ऐसे लैपटॉप घुसाने के लिए। यहाँ पे कुछ और चीज़ें हैं, किसी ने खाने का आने का कुछ तो रखा है, और बाकी सब मतलब डिसेंट स्पेस जो है ग्लव बॉक्स में भी आपको यहाँ पे मिलता है। कोई भी ऐसा वो नहीं है आपके पास में शेर चीते बने हुए नहीं है जो कि नेक्सॉन में ऐसे बने आते हैं, वैसे यहाँ पे नहीं है। वैसे इलेक्ट्रिक में क्या बनाएंगे शेर चीते, मतलब बना सकते हैं वाइल्ड लाइफ, मतलब ये शांत है, एनवायरनमेंट फ्रेंडली, वैसा भी कुछ थीम दी जा सकती है। एनीवे यहाँ पे डे नाइट I R V M आता है जो कि बेस वेरिएंट में नहीं आता है। ये सेफ्टी के लिहाज से एक अच्छी चीज़ नहीं है। सेफ्टी के लिहाज से कुछ और चीज़ें इस गाड़ी में मिसिंग है, उसकी मैं बात करूँगा। A B S E B D हालांकि इस गाड़ी में आता है। फोर स्टार एन कैप ये ओवरऑल स्ट्रक्चर तो है, बट कई चीज़ें ये एक्चुअली गाड़ी मिस करती है, जिसकी वजह से शायद अभी फोर स्टार ना रहे अगर ये टेस्टिंग में जाए तो उसकी मैं बात करता हूँ क्या कुछ चीज़ें हो सकती है। इधर आपके पास सेम स्पेस दिया गया है। ओवरऑल गाड़ी में फ्रंट में यहाँ पे स्पेस स्पेस तो ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये सीट जो है मैं अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ ताकि मैं आपको पीछे जाके जब दिखाऊंगा तो क्या कुछ कैसा लग रहा है तो वो भी हो जाएगा। बट उससे पहले यहाँ पे आपके पास में टिकट होल्डर है, कोई भी मिरर नहीं है, ये एक्सटेंड होता है और डिसेंट जगह कवर करता है, थोड़ी सी बाकी फिर भी यहाँ पे रह जाती है। उसके बाद में इधर आपके पास में वैनिटी मिरर जो है वो दिया जाता है, लाइट नहीं मिलती किसी तरह की, लाइट यहाँ पे भी नहीं मिलती है, जो एकमात्र लाइट है वो आपको यहाँ मिलती है। अच्छी बात यह है कि ये वाली लाइट जो है एलईडी है, तो वो एक अच्छी चीज़ यहाँ पे हो जाती है। अब मैं चलता हूँ पीछे। पहले कि मैं भूल जाऊँ, वो जो मैं आपको बता रहा था कि इसका पंचर रिपेयर किट कहाँ था, तो यहाँ नीचे ये देख पा रहे हो ये कहीं से तो एक्सेस करना, यहाँ से एक्सेस करना नहीं होता है, पीछे से एक्सेस करोगे तो ईजिली निकल जाएगा। बट ये पंचर रिपेयर किट जो है यहाँ दिया जाता है। ऑल्सो ये पोट्रूड होता रहता है, मतलब ऐसे बाहर की तरफ लटकता रहता है। आई थिंक ये थोड़ा सा डैमेज कर सकता है अगर आपके पाँव वाँव जो है मतलब ऐसे टकरा जाए तो। तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखिए, कोशिश कर टाटा को होना चाहिए कुछ तो इस पर लगा दें एक, मतलब कुछ रबर या कोई एक शील्ड ऊपर जो है ज़रूर लगानी चाहिए ऐसी। ये वाला छेद तो हवा जो है वो आने के लिए है जो आपके फुटबॉल में आता है वो। और ये चीज़ मैं भूल जाता, दो किलो का कुछ आप यहाँ पे हैंग कर सकते हो। नाइस। देखो रियर में क्या सीन है कि रियर में स्पेस जो है वो एक्चुअली ठीक ठाक है, मतलब टियागो के हिसाब से ठीक है। थोड़ा सा पाँव तो देखो हमेशा टच होगा आपका, आगे कोई पाँच फुट आठ इंच मेरे जैसा बंदा बैठा है तो रियर में पाँच फुट छः इंच सात इंच तक का बंदा कंफर्टेबली बैठ पाएगा, आठ वाला भी बैठ पाएगा और छः फुट का बंदा तो नहीं बैठ पाएगा। हाउएवर शोल्डर रूम वगैरह जो है आ, उसकी बात बात है, हेडरूम ठीक है यहाँ पे, शोल्डर रूम भी दो लोगों के हिसाब से ठीक है। एक बच्चा बीच में बैठना चाहे तो बैठ जाए, बट अनलाइक टिगोर जो उसमें थोड़ा सा हम्प आता है यहाँ पे, वो यहाँ नहीं दिया गया। किसी भी तरह की आर्मरेस्ट वगैरह जो है वो भी यहाँ पे नहीं दिया गया आपको। सीट्स की ओवरऑल क्वालिटी वगैरह, कंफर्ट वगैरह डिसेंट है, लेकिन ऑनेस्टली ज़्यादा लॉन्ग ड्राइव आप इस गाड़ी में करोगे नहीं। सिटी के हिसाब से जो है मुझे नहीं लगता किसी भी तरह की प्रॉब्लम जो यहाँ होने वाली है, तो वो चीज़ें जो है बढ़िया। एमिनिटीज़ के नाम पे क्या है, वेल पावर विंडो कंट्रोल जो है वो आपको मिलता है। ट्विटर्स यहाँ पे देख पा रहे हो, स्पीकर्स यहाँ पे देख पा रहे हो, जो कि आपको सबसे बेस वेरिएंट में नहीं मिलते हैं बाय द वे. तो सबसे जो बेस आता है वो तो खरीदना ही मत कभी, एट फोर्टी नाइन का जो आता है उससे ऊपर वाला ही खरीदो या फिर जो है एक्स टी से शुरुआत करना। यहाँ पे आपके पास में क्रोम डोर हैंडल्स मिलते हैं और एमिनिटीज़ के नाम पे यहाँ कुछ नहीं मिलता है। ये बॉटल होल्डर है जो आगे और पीछे वाले शेयर करते हैं, उसके अलावा कोई बेस चीज़ नहीं है। टू लीटर की बॉटल मैंने ज़बरदस्ती घुसा जरूर दी है, वैसे वो बना वन लीटर के लिए ही यहाँ वाला, तो वन लीटर की बॉटल जो है ज़रूर आती है। इनफैक्ट यहाँ लिखा भी गया है भाई वन लीटर, आप देख पा रहे हो ये लिखा हुआ वन लीटर घुस सकती है। एनीवे अब इसको चलाते हैं क्योंकि रेंज कितनी है वो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक्चुअली वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। और चलाने वालाने में कैसी है उसकी भी मैं बात करूंगा, क्योंकि मेरे को वही तो आता है कहना कि ऐसी चलती है वैसे चलती है, और वो सेफ्टी फीचर्स वाली बात करते हैं और वो ट्रिक्स की भी बात करते हैं। <laughs> ओके, तो ड्राइवर सीट से बात करते हैं कि क्या कुछ चीज़ें कैसी लग रही है, ठीक है। अब देखो दो अलग-अलग बैटरी पैक जो आते हैं उनके साथ में पावर फिगर्स वगैरह का भी डिफरेंस है, मोटर जो है उसकी ट्यूनिंग का भी डिफरेंस है। तो उस वजह से क्या होता है कि दो अलग-अलग स्टेट ऑफ ट्यूनिंग, जो लोअर रेंज वाली गाड़ी है, आ, मतलब लो रेंज है, एल आर मतलब लो रेंज भी होता है, एल आर मतलब लॉन्ग रेंज भी होता है। तो जो लो रेंज वाली कार है टियागो, उसमें जो है आपको लगभग लगभग sixty horse power, sixty sixty one horse power के आसपास की पावर मिलती है और एक सौ दस न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। टॉर्क पे हम बाद में आते हैं, बट जो है ये वाला जो गाड़ी मैं चला रहा हूँ इसमें आपको सेवेंटी फोर पी एस की पावर और एक सौ चौदह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। तो डेफिनेटली ये ज़्यादा बेहतर फील होगी चलाने वालाने में हर चीज़ के मामले में, because sixty P S तो एक्चुअली काफ़ी कम पावर हो जाती है। बट टॉर्क पे आते हैं, टॉर्क जो है वो गाड़ी में कुछ इस तरीके से है कि भैया एक तो इंस्टेंट टॉर्क मिलता है इलेक्ट्रिक कार्स वगैरह में, तो उस वजह से जो है आपको ऑनेस्टली टॉर्क की ज़्यादा कमी महसूस होती नहीं है किसी भी मोड में। अगर वो महसूस होने लग जाए फिर भी आपके पास दो मोड दिए गए हैं ओवरऑल फील को चेंज करने में। अभी मैं डी मोड में हूँ, आप सिंपली एस मोड में भी जा सकते हैं और एस मोड में जाते ही आपके पेडल का रिस्पॉन्स जो है वहाँ पे फील शुरू आना शुरू होता है कि आप थोड़ी सी पावरफुल मोड में यहाँ पे आ गए हो, वो डेफिनेटली एकदम एविडेंट वो जो है वहाँ पे फील आता है आपके पास में।
बट शुरुआत से शुरू से शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके पास में जो है ओवरऑल अर्गोनॉमिक्स वगैरह क्या कुछ चीज़ें कैसी लग रही है। वेल देखो गाड़ी जो है जिस तरीके से चलती है ओवरऑल उस तरीके से आ, मतलब जिस तरीके से विजिबिलिटी वगैरह है चलते टाइम पे वो सब सॉर्टेड है। O R V M I R V M हर एक जगह से गाड़ी एकदम बढ़िया विजिबिलिटी जो है वो ऑफर करती है। कोई शिकायत मुझे ऐसा विजिबिलिटी वाइज तो डेफिनेटली नहीं है। आ, अगर कोई और ऐसा है मतलब ऐसी चीज़ जैसे होता है ना कि ए पिलर मोटा है वो सब चीज़ें वो ज़रूर है जैसे टियागो में थी जैसे ए पिलर ऑनेस्टली मोटा है बट ऐसे विजिबिलिटी में कोई एडेड कोई भी चीज़ जो है मुझे नहीं बतानी ईवी के बारे में स्पेसिफिकली सब सॉर्टेड है। उसके बाद बात आती है कि कैसा है ओवरऑल अर्गोनॉमिक्स। तो अर्गोनॉमिकली एक्चुअली टाटा की कार्स में प्रॉब्लम है, जैसा मैंने एक तो ये इंडिकेटर स्टॉक आपको बताया, कुछ कुछ चीज़ें चुभती रहती है वो उतनी ध्यान देके नहीं बनाई जाती। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये जो है ये टच करता रहता है for my height five foot eight inch जिस हिसाब से मैंने कंफर्टेबली मतलब डिस्टेंस वगैरह सेट कर रखी है। फिर आप ये जो देख पा रहे हैं यहाँ पे ये हल्का फुल्का ये भी टच करता रहता है, बट ये उतना बॉदर नहीं करता है क्योंकि ये मेरे घुटने पे टच नहीं करता, ये मेरे घुटने पे टच करता है। तो वो आप एक बार बैठ के एक लॉन्ग ड्राइव में देख लें, लॉन्ग मतलब आप चार पाँच सात किलोमीटर के ड्राइव में भी देखें, ये कौन सी गाड़ी है, टिगोर ईवी, नाइस। तो पाँच सात किलोमीटर के ड्राइव में भी अगर आप देखें तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि भैया ये चीज़ें मुझे ज़्यादा लंबे टाइम कहीं बॉदर तो नहीं करेगी, क्योंकि सिटी में आप ज़्यादा चलाते हो। हालांकि ये मैनुअल नहीं है तो आपको बार बार इस वाले पाँव का मोमेंट वगैरह नहीं करना पड़ता, बट इस पाँव का हल्का फुल्का मोमेंट जो है आपको एक्सेलरेट करने के टाइम पे करना पड़ता है। एनीवे मैं स्लो चल रहा हूँ तो मुझे इधर आ जाना चाहिए। अब जो है बात यह है कि इसके अलावा अर्गोनॉमिक्स वगैरह जो है वो उसके अलावा ऐसा कोई भी चीज़ जो है मुझे नहीं बतानी है, मैंने सब बता दी ऑलरेडी पहले ही। उसके बाद बात आती है ड्राइविंग कंफर्ट जो है वो कैसा है, सीट्स वगैरह की वजह से सॉर्टेड है, एकदम सही है, सीट्स में कोई इशू जो है ऐसा मुझे नहीं मिला है। फैब्रिक सीट्स मैं और ज़्यादा पसंद करता हूँ तो शायद जो लोअर ट्रिम होता मुझे और बेहतर लगता, बट ये लेदराइट सीट्स जो है ये कई लोगों को, मोस्टली लोगों को प्रीमियम लगती है, और वो स्टैटिक करंट वाली प्रॉब्लम भी जो है वो प्रीमियम लेदराइट सीट्स की वजह से कम आती है, तो वो भी लोगों को ऑलमोस्ट जो है सही चीज़ लगेगी। एनीवे उसके बाद में बात आती है कि अगर आपको दूसरी टियागो भी देखनी है तो वो आपको दे सकते हो वही। <laughs> एनीवे तो यहाँ पे जो है उसके बाद में बात आती है चलने वगैरह में कैसी है गाड़ी। चलने वगैरह में सीन ये है कि आ, दो तीन चीज़ें, वो जो ट्रिक वाली चीज़ है वो भी मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे। पहली जो चीज़ सबसे पहले आप नोटिस करोगे वो ये कि गियर नॉब जो है ये टाटा को इसका कुछ करना पड़ेगा, मतलब ये ड्राइव सिलेक्शन नॉब है। अब देखो टाटा का ये कहना है कि ब्रेक की वजह से ऐसा होता है, मैंने ये टिगोर में भी पॉइंट आउट किया था, नेक्सॉन में भी किया था, उन्होंने बोला कि आप ब्रेक प्रॉपरली नहीं दबाते उस वजह से है। I agree, अगर आप प्रॉपरली हर बार पाँव दबा के ऐसे ब्रेक मारोगे तो कभी भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी कि ये एन टू ड्राइव में शिफ्ट ना हो, ठीक है, हमेशा शिफ्ट हो जाएगा। बट आमतौर पर हम लोग आगे नॉर्मली जितना दबता है नॉर्मल पाँव से उतना दबाते हैं, ज़्यादा जोर लगा के नहीं दबाते हैं। And still there is one more problem. आप क्या होता है, आदमी अलग अलग जगह से सेंस करता है। मैंने यहाँ पे रख रखा है पाँव, आवाज़ आई, ये तो चलो डी में चला गया इस बार तो मैंने ब्रेक भी ज़्यादा नहीं दबाया, बट आती है प्रॉब्लम, मैं आपको करके बताता हूँ। ये देखो, ये मैंने एक दो बार ब्रेक मारा, हाँ ये देखो, एक तो साउंड सुनो शिफ्ट होने की, अब साउंड सुनना शिफ्ट नहीं होने की, जो साउंड है उसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, मतलब शिफ्ट होने की और ना होने की। तो अक्सर आप कंफ्यूज हो जाते हो कि शिफ्ट हो गया है या नहीं हुआ है, वो वाली प्रॉब्लम यहाँ पे आती है। तो इधर मेक it more easy कि हल्का सा भी ब्रेक पेडल दबा रखा तो शिफ्ट होगा, और मेक it like this कि भैया आपकी साउंड अलग आती है, जैसे शिफ्ट नहीं हुआ तो या तो कोई साउंड आएगी नहीं, तो आदमी को ऐसा लगता है कि हाँ भी शिफ्ट नहीं हुआ मैं और दबाता हूँ। आप ऐसे करते रहते हो, फिर आप एक्सेलरेट करते हो, आपको रियलाइज होता है कि नहीं ऐसा ऐसा जो है कोई भी चीज़ वो हुई नहीं है, तो वो वाली चीज़ है। मतलब ओवरऑल साउंड वगैरह की जो है ज़्यादा प्रॉब्लम वहाँ पे, ओ साउंड क्या शिफ्टिंग की प्रॉब्लम है, वो साउंड जो है एनहांस करती है। एक एविएशन में एक टर्म होता है कंफर्मेशन बायस, तो वो वाली चीज़ यहाँ पे आती है, आपको लगता नहीं हो गया शिफ्ट, मैं एक्सेलेरेटर प्रेस करता हूँ गाड़ी जा क्यों नहीं रही आगे। एनी which वे जब आप पिक करना शुरू करते हो तो वहाँ पे क्या सिचुएशन है, वेल पावर वगैरह जो है उसमें मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं लगी है। जिस तरीके की गाड़ी है, मतलब जिस पर्पज़ से बनाई गई है, डिसेंट पावर गाड़ी में कोई इशू नहीं है, आप ओवरटेक ओवरटेक आराम से कर जाओगे, सब सॉर्टेड है। रीजनरेशन लेवल्स एक्चुअली अच्छे हो गए हैं, बट रीजनरेशन लेवल पे बात आती है दूसरी चीज़ की कि uh, एक तो हाँ उससे पहले बता दूँ पहाड़ी वहाड़ी पे चढ़ने वगैरह में कैसे लगेगी, कई लोगों को ये भी कंसर्न रहता है। वेल पहाड़ी पे गाड़ी चढ़ जाएगी, मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होगी, लेकिन हाँ एक प्रॉब्लम है, आ, खुद से क्रीप जो है उतनी ज़्यादा नहीं करती है। और एक अभी मैं सिचुएशन आपको समझाऊंगा आगे कि कैसे पीछे चली जाती है, उसकी बात करेंगे। बट मैं आपको ट्रिक्स की बात कर रहा था। <laughs> टाटा ने बोला है कि इसमें सिंगल पेडल ड्राइविंग आती है, that means आप रीजनरेशन लेवल को हाईएस्ट पे सेट कर दो। तो सिंगल पेडल ड्राइव यूजुअली मतलब होता है कि गाड़ी कंप्लीटली स्टॉप पे आ जाए, बट ये गाड़ी नहीं आती है स्टॉप पे, ये चलती रहती है, हल्का हल्का क्रीप फंक्शन है इसमें। For at a speeds of like five four five four five गाड़ी चलती रहती है, चलती रहती है, चलती है, ऐसे फुल्ली जो है ऑल्ट पे नहीं आती है, विच इज़ समथिंग जो नहीं होना चाहिए। अगर आप सिंगल पेडल ड्राइव की बात कर रहे हो कि एक ही पेडल को छोड़ोगे तो गाड़ी रुक जाएगी, दबाओगे तो चलने लग जाएगी, वो चीज़ इसमें नहीं है। तो थोड़ी सी ट्रिकी टर्म वो है जिस तरीके से वो उसको डिफाइन करते हैं। बाकी ट्रिकी क्या है वो देख लो एक बार। ट्रिक नंबर टू और थ्री, वैसे ये ट्रिक जो है आमतौर पे आपको ब्रोशर वगैरह में देखने को नहीं मिलेगी, तो उसको उतनी बड़ी ट्रिक भी नहीं बोल सकते, बट मीडिया प्रेजेंटेशन में टाटा ने बोला कि गाड़ी में hill launch control, hill hold assist, मतलब वो नीचे जाते हैं ना, क्या बोलते हैं, हिल होल्ड ही बोलते हैं, वो आता है, मतलब हिल डाउन हिल असिस्ट जो है वो आता है। बट प्रॉब्लम ये है गाड़ी अभी हमारी डी में है, टेक्निकली आगे जानी चाहिए। मैं ब्रेक छोड़ूंगा, आप यहाँ लेजिट जो है अगर कैमरा थोड़ा सा अंदर आए ललित दिखाए तो मैं ब्रेक छोड़ूंगा और गाड़ी जो है पीछे जाएगी, ये दिखाता हूँ आपको। ऑनेस्टली मैं ये डी मोड में, यहाँ पे भी डी जो है आपको दिख ही रहा होगा कि गाड़ी अभी डी मोड पे यहाँ पे आपको देख, देख ही पा रहे हो, I don't know देख पा रहे हो, हाँ देख पा रहे हो। अब जो है ये कितने डिग्री स्लोप है, वेल फोर्टीन डिग्री समथिंग स्लोप है, अभी आप नीचे देख पा रहे हो, मेरा आईफोन बता रहा है ऑलमोस्ट फोर्टीन डिग्री के समथिंग स्लोप है। अब होता क्या है, जैसे ही मैं पाँव छोड़ूंगा, नो मैटर मैंने एक्सेलेरेटर दबाया नहीं दबाया, कार विल गो. अब जो है गाड़ी वापस क्लाइंब करने लगती है, हल्की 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 हल्की। इसमें भी एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि अगर गाड़ी में दो तीन लोग बैठे हैं तो पीछे बहुत ज़्यादा जाती है और फिर आगे अपने आप से नहीं आती, आपको एक्सेलरेटर पेडल प्रेस करना पड़ता है, वरना गाड़ी जो स्ट्रगल करती रहती है, काफ़ी देर तक चढ़ने की कोशिश करती रहती है। ये प्रॉब्लम रिवर्स में थोड़ी ज़्यादा होती है, फॉरवर्ड जाने में तो उतना नहीं होती, बट इसको अवॉइड करने का कोई तरीका ही नहीं है। आपको बेसिकली चाहे आप चाहो, जैसा कि अभी एक इधर मैं दिखाता हूँ, आपने लेफ्ट फुट को जो है ब्रेक पे रख दिया है और राइट फुट को जो एक्सेलरेटर पे अगर आप रखोगे तो भी गाड़ी जो है पीछे तो रोल करेगी। मतलब क्यों करेगी? क्योंकि आप जब जैसे मैं अभी ये एक्सेलरेटर प्रेस कर रहा हूँ तो ये इनपुट काम नहीं करेगा जब तक मैं ब्रेक नहीं हटाऊंगा, ब्रेक से पाँव नहीं हटाऊंगा। अब जो है ब्रेक से पाँव तो भैया तभी हटेगा जब एक्सेलरेटर एक्सेलरेटर तभी काम करेगा जब ब्रेक से पाँव हटेगा। ब्रेक से पाँव हटेगा तो क्या होगा? <laughs> तो गाड़ी में हिल होल्ड या हिल लॉन्च या ऐसी चीज़ जो है वो एक्चुअली नहीं आती है, बट गाड़ी कोशिश करती है कि उसको मिमिक कर पाए। हाउएवर पहाड़ियों पे जब आप चढ़ोगे तो आपको हैंड ब्रेक का इस्तेमाल करना पड़ेगा। It's just कि हैंड ब्रेक भी उतना पावरफुल नहीं है, थोड़ा सा तो उसमें भी पीछे जाओगे आप, बट धीरे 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 ऐसे आप ऊपर जा सकते हो। तो जैसा कि आपने देखा कि भैया बात यहाँ पे ये है कि हिल होल्ड असिस्ट और हिल होल्ड वाली चीज़, वैसे तो अच्छी बात ये कि ब्रोशर में मैंने कहीं मेंशन नहीं देखी है, बट अगर आपको कहीं कोई कहे तो सोच लीजिएगा ये ऐसे ही काम करती है, काइंड ऑफ ए एम टीज़ में जैसे काम करती है ऐसे काम करती है। बट इसमें प्रॉब्लम मुझे सिर्फ इतनी है कि गाड़ी का ब्रेक और वो जो आप साइमल्टेनियसली दबाते हो तो वहाँ पे जो उसका तालमेल आपको बैठाने पड़ता है, इवेंचुअली आपको यही यूज़ करना पड़ता है। एंड दैट ऑल्सो मीन्स कि गाड़ी जो है वो चढ़ाई में थोड़ा सा स्ट्रगल करती है, स्पेशली जब गाड़ी लोडेड है तब वो थोड़ा सा स्ट्रगल करेगी। और स्ट्रगल को ऐड करने में एक और चीज़ है, वो है इस गाड़ी के टायर्स। इस गाड़ी के टायर्स की ग्रिप जो है वो उतनी ज़बरदस्त नहीं है। तो अगर आप फ्रीक्वेंटली पहाड़ियों वाले रास्ते पे चलते हो तो मेरे रिकमेंडेशन है प्लीज़ आप टायर चेंज करवा लेना। अगर आप नॉर्मल ऐसे सड़कों पे चलते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप चलाओ, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया सड़कें वड़कें। अगर आप ग्रेवल्स वगैरह या ऐसी जगहों पे चलते हो जहाँ पे मिट्टी ज़्यादा होती है तो प्लीज़ वहाँ पे भी आप जो है टायर चेंज करवा लेना। आ, बाकी ऐसा कोई इशू नहीं है। मोस्टली मतलब नाइन्टी परसेंट ऑफ यूजर्स जो है अपने ऐसे टारमैक्स पे चलते हैं जिन पे ये टायर कोई प्रॉब्लम जो है किसी भी तरीके से नहीं करेंगे। फिर उसके बाद में बात आती है कि आ, किस तरीके का सस्पेंशन वगैरह है। देखो ईवीज के साथ में क्या है, हैंडलिंग वगैरह पे मैं बाद में जाऊंगा, सस्पेंशन वगैरह कैसे हैं। देखो ईवीज के साथ में क्या सीन होता है ना कि थोड़ा सा हैवी होती हैं वो, तो सस्पेंशन स्टिफ रखने पड़ते हैं। बट फॉर्चुनेटली टाटा को ये करना आता है कि सस्पेंशन कैसे ऐसे रखे जाएँ जो झटके ना दे। हाँ थोड़ी आवाज़ वही अंदर आ जाती है, बट ओवरऑल सस्पेंशन एक्चुअली अच्छे हैं गाड़ी के, कोई इशू उसमें नहीं है। फिर उसकी बात आती है कि गाड़ी की राइड क्वालिटी, ओ हैंडलिंग कैसी है। देखो स्टीयरिंग फीडबैक के हिसाब से तो हैंडलिंग डिसेंट डिसेंट थी है, मतलब उसमें ऐसा कोई भी बहुत ही मेजर जो कहना कि मज़ेदार चीज़ ऐसा नहीं है, बट डिसेंट वेट है स्टीयरिंग में। आप ऐसा जिधर मोड़ना चाहोगे उधर मुड़ जाएगा, एंथुसियास्ट टाइप वाली फील नहीं है। और वो एंथुसियास्ट टाइप वाली फील जो है वो थोड़ी सी और डेड सी हो जाती है फॉर वन मोर रीज़न। वो रीज़न ये है कि जब आप गाड़ी, क्योंकि बैटरी का वजन एकदम पीछे लगा हुआ है, सबसे पीछे, अगर आप गाड़ी में दो लोग आगे बैठे हो तब तक तो स्टिल गुड, मतलब गाड़ी नॉर्मल सी फील होती है। अगर आप दो लोग पीछे बैठे होंगे या गाड़ी फुल्ली लोडेड होगी तो ओवरऑल उसका बैलेंस जो है वो उतना बढ़िया नहीं लगता है कि गाड़ी किस तरफ ज़्यादा बैलेंस कितना बना रही है। जैसे बैटरी एक्चुअली डिसेंटली भारी होंगी for sure, and plus engine आगे नहीं है तो उस वजह से वो वेट शिफ्ट जो हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा वियर्ड यहाँ पे हो गया है। भले ही सस्पेंशन टाटा ने ट्यून कर दिए होंगे आगे पीछे के उस हिसाब से कि भैया एक्स्ट्रा वेट पीछे है तो सस्पेंशन वैसे रखे जाएँ, बट कितना भी आप कर लो वो जो ओवरऑल वेट सेंटर मतलब वो जो मेंटेन करना होता है, जो सैसी जिस तरीके से बनाई जाती है वो उतना ज़बरदस्त जो है चीज़ यहाँ पे बन के नहीं आई है। तो अराउंड दी कॉर्नर वगैरह आपको चलाने में उतना मज़ा नहीं आएगा। बट सिटी कार है, अराउंड दी कॉर्नर्स वगैरह जाने के लिए नहीं है। आपका uh, मकसद जो है वो ये है कि भैया कितना चलेगी, वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। देखो अभी जितना मैंने करंटली चला लिया मुझे लग रहा है समवेयर अराउंड मतलब 45% बैटरी है अभी। आ, मैंने ऑलमोस्ट 55% यूटिलाइज कर ली है। जितना मैंने करंटली चलाया आई थिंक ये 160 टू 180 के बीच में चलेगी, डिपेंडिंग आपके बाहर का वेदर कैसा है। अगर आप एसी बिल्कुल भी नहीं चलाते हैं या चलाते हैं तो एकदम मॉडरेट वन पे चलाते हैं और एसी का टेम्परेचर कुछ 25 समथिंग रहता है, तो you might cross 200 प्यार से चलाने वाले के मामले। अगर आप सिर्फ हाईवे पे चलते हैं और वैसे सिचुएशन में चलते हैं, एसी भी चलता रहता है, तो आपकी रेंज शायद 150 टू 170 के बीच में रहेगी। बट एक अच्छा जो कहते हैं ना कि रेगुलर ड्राइव बिना किसी अतरंगी चीज़ों के, तो 170 to 190 is what I think ये कार जाएगी मेरे अभी तक के एक्सपीरियंस है। बाकी अभी मैं कंक्लूजन जो करूँगा तब तक मैं इस गाड़ी को और चला लूँगा और तब आपको और ज़्यादा बेहतर बताता हूँ। बाकी बात रही ब्रेकिंग की, ब्रेकिंग सॉर्टेड है, ठीक है, ठीक डिसेंट रिस्पॉन्स है, थोड़ा ट्रैवल का आगे फील लंबा है, बट ऐसा कोई भी इशू जो है वो ब्रेकिंग वाइज नहीं है। टायर्स ने भी एज सच ब्रेकिंग का इशू तो नहीं है, बट हाँ जैसे मैंने बोला ग्रिप कम है तो वो थोड़ा सा प्रॉब्लम है। बट I don't know, मतलब देखो टायर्स अभी मैंने आपको दिखा दिया अपोलो एमजर लगे हुए हैं, हो सकता है टाटा जो है जब गाड़ियाँ इवेंचुअली बेचने लगे तो टायर्स चेंज हो जाए, तो क्या पता वो बेटर ही निकल जाए, बट अभी जो है उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ आपको। हाँ ब्रेकिंग के बारे में एक और चीज़, गाड़ी में ट्रैक्शन कंट्रोल नहीं आता है, विच इज़ समथिंग जो कि सेफ्टी को हल्का सा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है। तो गाड़ी जब ये आप चलाएं हाई स्पीड से ज़्यादा ना चलाएं और ट्रैक्शन कंट्रोल नहीं आता तो ऐसी सिचुएशन में ज़्यादा ना चलाएं जहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल अदरवाइज आपकी हेल्प कर देता, वो कॉर्नरिंग, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल वगैरह वो सब चीज़ें कंट्रोल करता। तो प्लीज़ उस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें, कोई भी ट्रैक्शन कंट्रोल जैसी चीज़ नहीं आती है। एंड ट्रैक्शन कंट्रोल की वजह से एक और प्रॉब्लम थी, गाड़ी कई बार कुछ ट्रिकी सिचुएशन में चढ़ ही नहीं पाती है, व्हील स्पिन होता रहता है, करता रहता है। इट्स गुड कि टाटा ने इसमें जो है कोई क्रेजी पावर नहीं रखी, जैसे नेक्सॉन ईवी में इनिशियली आई थी चौड़े टायर पे, जैसे उसके बावजूद उसके व्हील स्पिन होते रहते थे, बट यहाँ पे व्हील स्पिन वगैरह उस वजह से तो नहीं होंगे कि पावर बहुत ज़्यादा ही निकल के आ जाती है अब्रप्टली, एकदम स्मूथली निकल के आती है पावर, वो तो एक अच्छी चीज़ की टाटा ने, बट यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल जो है वो नहीं आता है इस गाड़ी में। तो भैया कंक्लूजन क्या है, क्या चीज़ें हैं, किसको खरीदनी चाहिए किसको नहीं खरीदनी चाहिए, सब बताता हूँ फटाफट। पहली चीज़ रेंज जो है वो ओवरऑल हमें क्या लग रही है। देखो 100% तो मैं खर्च नहीं कर पाया क्योंकि टाइम कंस्ट्रेंट था, बट आई थिंक अगर आप प्यार से नहीं भी चलाना जानते हो तो 180 के आसपास की रेंज आएगी, 10 माइनस प्लस कर लेना आप 10 को। और अगर आप जानते हो ईवीज कैसे चलानी है तो आप 200 का मार्क टच कर जाओगे या उससे ऊपर निकल जाओगे इन दिस द जो बड़ा वाला बैटरी है उसमें 24 वाला बैटरी जो है, अगर आप वो 19.2 पे जाओगे तो मैंने नहीं चलाया, मुझे नहीं पता क्या कुछ जो है वो कितना Range देगा। आई थिंक ये ज़्यादा सेंसिबल है, तो अगर आप लेना भी चाहते हो तो इसके साथ में जाओ, भले इसके बेस में जो दस लाख आता है उसके साथ में चले जाना। अब बात आती है किसके लिए गाड़ी है। देखो मेरे ख्याल से जो रेगुलर सिटी में काफ़ी चलते हैं, मतलब इनका फिक्स है कि सिटी में 50-60 किलोमीटर जाना ही जाना है और कंजेशन काफ़ी ज़्यादा होता है, तो आमतौर पे वो लोग अभी तक ज़्यादातर नेक्सॉन पे खर्च करते हैं। टिगोर एक उनके पास सेकेंडरी ऑप्शन था, बट टिगोर की प्राइस इतनी क्लोज थी नेक्सॉन के कि कई लोग वो एक दो लाख रुपए जंप करके ही चले जाते थे। I think now this is even more affordable. और बाय द वे सबसे सस्ती तो hatchback है ही, जैसे मैंने आपको बताया, जो कि ईवी के साथ में आ रही है। अब ऑप्शंस और ज़्यादा धीरे धीरे होने लगेंगे, बट टाटा जो है ओवर द टाइम प्रोडक्ट को काफ़ी मेच्योर उन्होंने कर दिया है। ऐसा मतलब चलने में उतनी वियर्ड इश्यूज़ नहीं है। आई होप जो उनके रेगुलर इश्यूज़ हैं, जैसे कि वो ड्राइव ट्रेन वाले इश्यूज़ जो कि अब तो खैर बहुत कम सुनने को मिलते हैं, वो अगर इस गाड़ी में ना ही आए और वो स्मूथनेस अगर आ जाए तो they are heading in a right direction. ठीक है, बीच में कस्टमर्स वगैरह बड़े परेशान हुए हैं, दैट इज़ फैक्ट और इट विल रिमेन. बट हाँ, अब अगर ये प्रोडक्ट जिस तरीके से ओवरऑल हमें मीडिया ड्राइव में लग रहा है, काफ़ी सॉर्टेड, काफ़ी सही लग रहा है। अब देखते हैं क्या कुछ चीज़ें हैं ओवर द टाइम, आप ही चलाओगे तो आप ज़्यादा बेहतर बताओगे। मैं कोशिश करूंगा इसको एक दो महीने बाद में फिर से अच्छा खासा हज़ार किलोमीटर समथिंग चलाने का, इसके साथ जीने के कि भैया डेली रेगुलर यूज़ करूँ उस टाइप में, अगर टाटा अपॉर्चुनिटी दे तो, तो ठीक है, लेट्स सी. बाकी आपको जो है वहाँ पे प्रॉपर रिव्यू मैं बता दूंगा। फिलहाल product look good, overall development अच्छा हुआ है प्रोडक्ट का, जो कमियाँ और खूबियाँ थी वो मैंने आपको प्रॉपरली बताई दी। अगले वीडियो के लिए दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद।